नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप सब? कई मित्रों ने पूछा है कि सर एलएलबी Hindi Medium से करना ठीक है या English Medium से? देखिए, इस प्रश्न के बारे में मैं पहले कई बार बात कर चुका हूं, लेकिन फिर भी आज एक बार स्पष्ट रूप से आपको समझा देना चाहता हूं ताकि आपके डाउट्स हमेशा हमेशा के लिए क्लियर हो जाएं। पहली बात तो आपको यह जाननी चाहिए कि लैंग्वेज ऑफ लॉ, जो विधि की भाषा है हमारे देश में, that is English, वो अंग्रेजी है। ऐसा इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 348 के अनुसार होता है। ये बात और है कि as per the eighth schedule of Indian constitution, हमारी जो आठवीं अनुसूची है जो भारतीय भाषाओं के बारे में बात करती है, उसमें कुल 22 भाषाएं हैं जिसमें कि अंग्रेजी नहीं है। मींस अगर हम भारतीय संविधान की बात करें तो इंग्लिश एक फॉरेन लैंग्वेज है हमारे हिसाब से, वो एक भारतीय भाषा नहीं है। लेकिन क्योंकि आर्टिकल 348 में लिखा हुआ है कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की लैंग्वेज इंग्लिश होगी और जो पार्लियामेंट लॉ बनाएगी, एनेक्टमेंट्स आएंगे, वो उसकी भाषा भी अंग्रेजी होगी। तो कानून बनाता कौन है? कानून या तो पार्लियामेंट बनाएगी या फिर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट जो हैं वो कानून का रूप लेते हैं। एक तरीका और है कि एग्जीक्यूटिव बॉडी जो है, कार्यपालिका, वो ऑर्डिनेंस यानी अध्यादेश ला करके भी कानून बना सकती है। तो कानून जिस भाषा में बनती है हमारे देश में वो अंग्रेजी है, आपको ये जानना चाहिए, इंग्लिश भाषा में। अब प्रश्न ये आता है कि फिर हमें Hindi Medium में करना चाहिए या English Medium में? देखिए, अगर आप दोनों भाषाओं में बराबर कमांड रखते हैं या आप लगता है कि मैं Hindi Medium से अभी तक पढ़ा हुआ हूं और आगे मैं अपना English Medium में कंटिन्यू कर सकता हूं, तो आपको इंग्लिश में करना चाहिए, कहीं कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आप ऐसे किसी स्टेट से आते हैं जो हिंदी भाषी है, जैसे आप मध्य प्रदेश से आते हैं, छत्तीसगढ़ से आते हैं, यूपी, बिहार, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, ऐसी किसी स्टेट से हैं जहां की भाषा ही हिंदी है, तो आपको यह भी जानकारी दे दूं कि सबऑर्डिनेट कोर्ट के जो लैंग्वेजेस होते हैं वो तय करती है स्टेट गवर्नमेंट, और ये हिंदी भाषी राज्यों में हिंदी आधिकारिक भाषा है न्यायालयों की यानी कोर्ट्स की। तो अगर आप अंग्रेजी में कर सकते हैं तो ये प्रश्न ही बेकार है कि मुझे English Medium में करना चाहिए, Hindi Medium में, English Medium में करिए। अगर आपकी इंग्लिश ठीक नहीं है, आपको पढ़कर बात समझ में ही नहीं आती है, आप लिख ही नहीं सकते, आपको चीज़ें याद ही नहीं होती, तो भी ये प्रश्न बेकार है कि मुझे इंग्लिश में करना चाहिए या हिंदी में। तो ये चॉइस किसके पास में है? ये चॉइस हर उस एक स्टूडेंट के पास में है जिसकी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही ठीक है। अगर आपकी दोनों ही भाषाएं ठीक हैं तो किसी भी भाषा में करिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपकी अंग्रेजी अच्छी है तो अंग्रेजी में करिए। इसका सीधा सीधा एक लाइन में आंसर नहीं हो सकता। मैं आप सबको ये नहीं कह सकता कि आप English Medium में करिए। फिर वो लोग क्या करेंगे जो थ्रू आउट Hindi Medium में पढ़े हुए हैं, जिन्होंने Hindi Medium से एलएलबी किया हुआ है, क्या उनका फिर कोई भविष्य नहीं है? नहीं, आपके पास ये गलत जानकारी है। मैं बता दूं, फिलहाल अभी तो हिंदी के लिए बढ़िया माहौल बन रहा है पूरे देश में।
इवन जो पहला राजभाषा आयोग था, जो फर्स्ट लैंग्वेज कमीशन था, उसका भी ये रिकमेंडेशन था, हिंदी वो भाषा हो सकती है जो पूरे देश को एक सूत्र में बांध सकती है। तो आपको, अगर आप Hindi Medium से हैं तो भी आपके लिए सुझाव ये है कि आप थ्रू आउट your study, अपनी पढ़ाई के दौरान इंग्लिश को इंप्रूव करते रहिए। जी हाँ, knowledge of English is essential. उसका कारण मैंने बताया कि जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जजमेंट्स आ रहे हैं, जो लॉ के जर्नल्स आ रहे हैं, ये सब इंग्लिश में है। जो लॉ पार्लियामेंट बनाएगी वो इंग्लिश में बनाएगी, जो ऑर्डिनेंस एनेक्ट होगा वो इंग्लिश में होगा, जो फॉरेन कोर्ट्स के जजमेंट हैं वो भी अंग्रेजी में ही हैं। तो आपको करना यह है कि अगर आप Hindi Medium से हैं और आप जुडिशरी की तैयारी करना चाहते हैं, एडवोकेसी में आना चाहते हैं या आप एडवोकेट हैं, तो अपनी इंग्लिश को इंप्रूव करिए। इंग्लिश इंप्रूव करने का आसान तरीका है। वो तरीका क्या है? वो तरीका सिर्फ इतना है, अपनी वोकेबलरी को समृद्ध करते रहिए। अच्छा प्रश्न आता है कि वोकेब को कैसे एनहेंस करें? तो ऐसा कहीं नहीं होता कि आप आज पढ़ें 24 घंटे के भीतर और अगले दिन आपकी इंग्लिश इंप्रूव हो जाएगी, ऐसा कभी नहीं होगा। ये एक प्रक्रिया है, this is a procedure, और ये प्रोसीजर बहुत लंबा है। और वो दिन, जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, अगर आप वर्कआउट करते हैं, जिमिंग करते हैं, तो आज आप जिम गए और शाम को आपने देखा मेरी बॉडी में क्या चेंजेस आया, कोई दिखाई नहीं पड़ेगा। कल देखें कोई चेंजेस दिखाई नहीं पड़ेगा, सात दिन बाद भी कोई चेंजेस दिखाई नहीं पड़ेगा, फिर कब दिखाई पड़ेगा? चेंजेस अचानक से एक दिन दिखाई पड़ेगा और आपको पता भी नहीं चलेगा। ये किनको दिखाई पड़ेगा? वो लोग जो आपसे लंबे समय से जुड़े हुए हैं उनको चेंजेस दिखाई पड़ेंगे और लोग कहना शुरू करेंगे कि आप फिट दिख रहे हैं। ठीक वैसे ही जब आप डे बाय डे वोकेबलरी को एनहेंस करते जाते हैं, कैसे करना है? रोज पांच शब्द नए सीखिए लीगल लैंग्वेज के, लीगल टर्मिनोलॉजीज के। आसान है पांच शब्द नए सीखना। कैसे सीखना है? कोई भी डायरेक्ट उठाइए, ऑनलाइन सब कुछ अवेलेबल है। नए पांच शब्द जो आपको ऑलरेडी आते हैं उनको मत सीखिए। हिंदी से इंग्लिश में ब्रिज करिए, हिंदी में वो शब्द लिखिए, अंग्रेजी में वो शब्द लिखिए और कम से कम दो उसके समानार्थी सिनोनिम्स जो हैं वो भी आप इंग्लिश में लिखिए और कोशिश करिए इन पांच शब्दों को याद कर लें। अगर आप एक दिन में पांच शब्द याद करते हैं और आप ये निरंतर करते रहेंगे, महीने में बीस दिन भी कर लें तो सौ नए शब्द आपके पास में होते हैं और साल के अंत तक आप यकीन मानिए दो से ढाई हजार नए शब्द आपके वोकेब में होंगे। और दो से ढाई हजार शब्दों का वोकेब में होना, इसका मतलब है कि आपका इंग्लिश जो है वो एनहेंस हो चुका है। तो पहला चरण यही है। और आपने एलएलबी कर लिया है और आप एडवोकेसी कर रहे हैं तो आज से ही इस काम को शुरू कर सकते हैं। तो धीरे-धीरे इंग्लिश को एनहेंस करना है, अपना मीडियम चेंज करने की आपको ज़रूरत नहीं है। और एक समय ऐसा आएगा जब आपकी हिंदी और इंग्लिश दोनों ही कमाल की होगी, शानदार होगी, इंप्रूव्ड होगी, एनहेंस्ड होगी। आपको खुद पर तो कॉन्फिडेंस आएगा ही, आपसे मिलने वाले लोग भी ये कहेंगे कि आपकी भाषाओं पर पकड़ है।
तो एकमात्र तरीका यही है जिसको आपको फॉलो करना चाहिए। तो मुझे उम्मीद है कि आज इस लेक्चर को सुन लेने के बाद आपके मन से ये डाउट हमेशा हमेशा के लिए निकल जाना चाहिए और निकल गया होगा कि आप English Medium से एलएलबी करें या Hindi Medium से करें। ध्यान रखें, सिलेक्शन मीडियम का नहीं होता, मीडियम सिर्फ कम्युनिकेशन का ही एक साधन है। आपका नॉलेज है जो आपको आगे लेकर जाएगा। इससे यकीन मानिए कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन सी भाषा से आते हैं, कौन सी जगह से आते हैं, कौन से लिंग, वंश, धर्म, समुदाय से आते हैं। अगर आपके पास नॉलेज है तो जीवन में आपको आगे बढ़ने से कोई रोक नहीं सकता। तो नॉलेज को एनहांस करें, जीवन में आगे बढ़ते रहें और मोस्ट इंपॉर्टेंटली जुड़े रहें आपके अपने फेवरेट प्लेटफॉर्म Vidhik Shiksha से। नमस्कार।